Please subscribe our channel, like, comment and hit the bell icon.
Hello students, myself Deepak Yadav और स्वागत करता हूं आप सबको आपके ही यूट्यूब चैनल Shikshan Academy पर। आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड थर्ड का periodical assessment test unit test 7 English subject आपका यहाँ पे देखेंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल पर को नहीं सब्सक्राइब किया है या फिर अभी तक आप चैनल पर नए हो तो please first of all channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे टाइम टू टाइम। ओके, तो इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड थर्ड का यहाँ पे English सब्जेक्ट देखने वाले हैं। इसको जिस स्टूडेंट ने पेपर लिख लिया है या फिर जिसके पेरेंट्स देख रहे हैं इस वीडियो को, उसने अगर आपके बच्चे ने ये पेपर लिख लिया है और आपने सबमिट करवा दिया है तो आप अपना क्वेश्चन आंसर यहाँ से देख के राइट चेक कर सकते हो, राइट है या रॉन्ग है। ओके, तो स्टार्ट करते हुए हम यहाँ पे 25 मार्क्स का क्वेश्चन है। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन उसमें दिया गया है complete the word using proper letters. यहाँ पे आपको ए से ई तक आपको यहाँ पे letters and fill in the blanks है, उसको हमें कंप्लीट करना है प्रॉपर मीनिंग के साथ। तो पहले में लिखा है W dash N dash E dash R, ठीक है, डैश। तो इसमें क्या आएगा, यहाँ पे दो चीजें आ सकती है, ठीक है। एक तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं विंटर, दूसरा हम यहाँ पे लिख सकते हैं, देख सकते हो विनर, ठीक है, ये फर्स्ट हो गया। सेकंड में आपका आ जाएगा नेवर, थर्ड में आपका सी में आ जाएगा अप्रोच, इसी तरह डी में आपका आ जाएगा यहाँ पे एंटीसेप्टिक, एंड फोर्थ में आप लिख दोगे सरप्राइज, ठीक है, ठीक है, फिफ्थ में सरप्राइज। फर्स्ट विनर, बी में आपका never, C approach, D antiseptic and E surprise. तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर वन का यहाँ पे कंप्लीट होता है, जो कि फाइव मार्क्स का है। So question number two, question number two में बोला गया है read the clues and write one word for it. आपको एक क्लूज यहाँ पे रीड करना है और उसके लिए one word write. If you are stuck in any question, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो बस आपको उस प्रश्न का फोटो खींचना है और प्रश्न को क्रॉप करना है और पांच सेकंड के अंदर ही आपको वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका प्रश्न होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार हो, राजस्थान हो या फिर किसी भी बोर्ड का हो, फिर चाहे आपका प्रश्न IIT, JEE, mains, advance, NEET या फिर स्टैंडर्ड सिक्स टू ट्वेल्थ का हो, इसके बावजूद केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथ्स का हो तो आप अपने प्रश्न का सॉल्यूशन भी डाउटनट के ऊपर से कर सकते हैं। इसके अलावा डाउटनट पर स्टैंडर्ड नाइन टू ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए Live Classes चल रही है English Medium और Hindi Medium के लिए, जिससे आप अपना पूरा सिलेबस वहां से पढ़ सकते हैं। तीन करोड़ से ज्यादा स्टूडेंट डाउटनट पर से पढ़ रहे हैं, तो आप भी आज ही डाउटनट एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। राइट करने हैं तो फर्स्ट लिखा है आई गिव वूल, मैं वूल देता हूं, तो ऐसा कौन सा है ये आपको बताना है। तो आंसर आ जाएगा सीप, सीप से ही हमें वूल ऑब्टेन होता है। सेकंड बी में है आई ले एग्स, मैं क्या करता हूँ एग्स लेस करता हूँ, अंडे देता हूँ, ठीक है, या देती हूँ, तो उसका आंसर आ जाएगा यहाँ पे हेन, हेन क्या करती है, अंडे देती है। देन सी है I give us you milk, sorry I give you milk, milk कौन देता है, काउ, बफेलो, गोट, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो cow. D number I am man's best friend, man's का बेस्ट फ्रेंड कौन होता है, ऑलमोस्ट डॉग, ठीक है, डोमेस्टिक डॉग।
Then E number, I am the ship of desert. मैं क्या हूँ यहाँ पे बोल सकते हैं ना, यहाँ पे, अ, डेजर्ट का मैं जहाज हूँ एक तरह से बोलते हैं, ठीक है, रेत का जहाज, तो उसको हम बोलेंगे यहाँ पे कैमल। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2 5 मार्क्स का कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट थर्ड में देखते हैं, बोला गया मैच द फॉलोइंग, जो नीचे दिए गए इनको हमें मैच करना है। एक तरफ आपको एनिमल है, दूसरी तरफ आपको एनिमल के साउंड्स दिए गए हैं। एनिमल में आपको गिवन है donkey, cow, cat, owl, snake, इसी तरह आउल के बाद स्नेक। देन इसी तरह आपको दिया गया है उनके साउंड, जैसे hoots, brays, moos, hisses, mews है, meows and rings. One by one इसको मैच करते हैं। तो डंकी का जो है साउंड होता है ब्रेस, ठीक है। इसी तरह काउ के साउंड को बोलते हैं मूस, देन कैट को म्योस, ऑल आउल का हुट्स एंड स्नेक का हिसेस। ओके, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 3 कंप्लीट होता है 5 मार्क्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 4। क्वेश्चन नंबर 4 में बोला गया है look at the picture and complete the sentences from it. आपको ये पिक्चर देखना है। पिक्चर में जैसा कि देख रहे हो आप, पहले मॉम है, फिर डैड है, सिस्टर ब्रदर है, ग्रैनी है मतलब grand mother, grand dad that means grand father, uncle है, आंट है, कजिन, कजिन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आ-, बाद में जो सेंटेंस दिया है उसके अकॉर्डिंग हमें इस पिक्चर में से बताना है कौन है। तो इस तरह से देख सकते हो क्वेश्चन ऐसा होगा। तो फर्स्ट में लिखा है दिस इज माई डैश और आपको पिक्चर गिवन है लेफ्ट साइड में, तो ये आपके कौन है, तो ग्रैनी, ठीक है। तो आप ग्रैंड मदर, मदर हैं तो आप उनको ग्रैनी लिख सकते हो जैसा कि पीछे लिखा था। सेकंड फिगर में दिस इज माई आंसर आ जाएगा आपका कजिन। थर्ड फिगर में this is my dad, fourth this is my grand dad, then fifth this is my mum मतलब मॉम। क्वेश्चन 4 हो गया 5 मार्क्स का। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 जो ये भी 5 मार्क्स का है आपका। A science fair will be held in Ahmedabad. अभी तो कोई इसका में या तो ट्रू लिखे या फॉल्स लिखे, अब आपका टीचर ने जैसा बताया होगा उस तरह से, क्योंकि अब उसने बोला कि हेल्ड किया जाएगा, आपको हम जान नहीं सकते, ठीक है, तो आप इसका कर सकते हो। सेकंड है Dhruvi's mother applied sugar to her wound, तो इसमें आएगा आंसर फॉल्स। देन थर्ड है टर्मरिक इज ए एंटीसेप्टिक, तो यस टर्मरिक एंटीसेप्टिक है तो ट्रू लिखोगे। Dhruvi is a curious student है तो यस ट्रू लिखोगे। फिफ्थ है Ayurveda is the science of life, तो आयुर्वेद क्या है, एक तरह का साइंस का ही है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे है no false, Ayurveda is not a part of मतलब साइंस ऑफ लाइफ। सो तो ये हमारा यहाँ पे question number 5 that means paper आपका कंप्लीट होता है। तो थैंक यू वेरी मच। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।